आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दुरलफ कश्यप के जिंदगी पर बन रही फिल्म को लेकर शेहनवाज की केकेसी मंडली अब क्या कह रही है और क्यों उसके गुर्गे अपने आका यानि की शेहनवाज को बड़ा दादा बताने में लगे हुए हैं वीडियो को देखकर आप इतना तो जरूर बताएगा कि असली गैंग्टर कौन है शेहनवाज या फिर दुरलफ कश्यप क्योंकि शेहनवाज को बसली डॉन कहा जा रहा है वीडियो को शुरू करने उससे पहले आप से बता दे कि इस वीडियो को बनाने का मकसद किसी की भामना को आहत पहुंचाना नहीं है और ना ही किसी भी तरह के अपरात को बढ़ावा या समर्थन देना बलकि इस वीडियो को बनाने का मकसद समाज में फैले इन बदमाशों के बारे में लोगों को आगाह करना है तो आईए इस देखिया है यह मंदली को अगा जिसका नाम है जवरी बात इस का नाम है नाम है ऐखनावाज को अनके अगर आप केकेसी के आका को नहीं जानते तो देखिए ये है केकेसी मंडली का आका जिसका नाम है शेहनवाज इसी को अब असली डॉन बताया जा रहा है जो कहीं से भी डॉन नहीं लगता लेकिन दुरलब कश्यव के फिल्म में फिर भी इसको जगा मिले जाएगी क्योंकि फिल्म में ये तो दिखाया जाएगा कि दुरलब कश्यव के गोली खाकर जमीन पर पड़ा हुआ था और उगुली मेरे गले में आज भी फंसी हुई है और तब जाकर इसके जमानत होई थी। कैर दोस्तों एक बात तो साफ है कि दुरलफ कश्यप की वज़ा से ही सहनवाज को लोग जानते हैं। हलांकि बदमाश तो दोनों थे लेकिन दोनों ही बदमाशों की कैटेगरी अलग लग थी। एक को इस दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद भी इतनी प्रसिद्धी मिली कि आज उसके उपर फिल्म बनाई जा रही है। और दूसरा अपने आपको जबरदस्ती का फरजी डॉन बताने की होड में लगा हुआ। वैसे आप बताए कि दुरलिफ को शिप के उपर जो फिल्म बनाई जा रही है वो सही है या फिर शेहनमाज के उपर फिल्म बनने चाहेती। क्योंकि कहा जाता है कि फिल्म तो उसी के उपर बनती है जो समाज में जादा चर्चित होता है दुर्भाग किसे वो बदमाश ही क्यों न हो खैर जो भी हो कि केसी गैंग चाहे जितना भी शेहनमाज को डॉन कहले लेकिन सचाई तो सब को पता है इस वेडियो पर अपनी राय जरूर रखेगा बहुत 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 शुक्रिया जाय सुरी